अज बहुत ही टेस्टी और एक्चली अनोखी डेश बनाने जा रहे हैं जिसका नाम है दही के कबाब दही के कबाब का में इंगरिडियंट है दही और इसे डीप फ्राइ करके बनाया जाता है तो दही और डीप फ्राइंग है ना अनोखा कॉंबिनेशन तो चलिए देखते हैं दही के कबाब बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरुवत होगी सबसे पहले हमने आ लिया है दो कप हंक्ट कर्ड इसके बाद एक कटोरी प्यास जिसे हमने बारिक कट लिया है एक कप ग्रेटेड पनीर यहां मैंने होममेट पनीर लिया है जिसकी फुल रेसिपी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने शेयर की है आप चाहे तो उसे देख सकते हैं इसके बाद आधा कप फ्रेश धनिया दो से तीन हरी मिर्च बारिक कटी हुई साथी में आधा छोड़ा चमच नमक एक छोड़ा चमच कदुगस किया हुआ अद्रक और एक छोड़ा चमच काली मिर्च पाउडर एक कप ब्रेड क्रम्स और डस्टिंग के लिए कॉन फ्लोर जो हमारे इन कबाब को क्रिस्पी टिक्स्चर देगा अब सबसे पहले हम हंग्ड कर्ड तैयार कर लेंगे ताकि हमारे दही से सारा पानी निकल जाए और वो एकदम ड्राइ हो जाए इसके लिए हम लेंगे इस तरह से एक छन्नी और उसके उपर एक पतला कपड़ा डालेंगे आप यहां मसलिन क्लोथ का भी इस्तिमाल कर सकते हैं और अब इस पे सारा दही डाल देंगे कपड़े को चारो ओर से उठा कर इस तरीके से बान कर हम मिनिमम छे घंटा रेफ्रिजरेट होने के लिए रख देंगे छे घंटे बाद आप देख सकते हैं कि दही हमारा एकदम ड्राइ हो चुका है और सारा पानी इसमें से निकल चुका है अब इसमें हम सबसे पहले डालेंगे कटा हुआ प्यास इसके बाद हमारा ग्रेटेट पनीर हरी मिर्च ब्रेड क्रम्स अदरक नमाक काली मिर्च पाउडर और धनिया और अब सभी चीजे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हाथों में थोड़ा पानी या तेल लगा कर हम इसके कबाब बना लेंगे आप जो शेप इसे देना चाहे वो दे सकते हैं इसके उपर कॉन फ्लोर से थोड़ी सी डिस्टिंग करेंगे और ये कबाब फ्राइंग के लिए अब तयार है इन सबी कबाब को हम डीप फ्राइ कर लेंगे गोल्डन ब्राउन हो जाने पर हम इन्हें निकालेंगे और गर्मा गरम हरी धनिया की चटनी या टोमैटो सॉस के साथ इन्हें सर्व करेंगे आप भी ये कबाब बना कर देखिए और आई बैट कि आपको ये जरूर पसंद आएंगे तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे जरूर कमेंट करके बताईए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को जरूर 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 सबस्क्राइब करें मैं मिलूंगी नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई